हेलो एंड welcome दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मेरे पास एक एम आई का four A pro L E D TV आया है जिसके अंदर पैनल का प्रॉब्लम है। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं इस टीवी का पैनल को replacement करने वाला हूं एक नया पैनल के जरिए। तो इसके अंदर जो पैनल लगा हुआ है आप यहाँ पे देख सकते हो कि कस्टमर ने मेरे को जो बोला है कि इसके जो display है इस display के ऊपर कुछ लिक्विड से क्लीन करने की कोशिश कर रहा था, जिसके बाद जो लिक्विड है इसके पैनल के अंदर चला गया। उसके बाद पैनल काम नहीं कर रहा है, यानी कि पैनल डैमेज हो चुका है। इसका मॉडल नंबर आप देख सकते हो एल थर्टी टू एम, यानी कि एम आई फोर ए ये टीवी है मॉडल नंबर। चलिए मैं इसको खोलता हूँ इस टीवी को और इसके अंदर में एक नया पैनल को इंस्टॉल करके आपको दिखाता हूँ कि आखिर हमको कैसे इस टीवी के अंदर मॉडिफाई करके एक पैनल को इंस्टॉलेशन करना है। अगर आपका टीवी का भी पैनल ख़राब हो चुका है तो आप हमारे Service Center में आ सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा Service Center का लोकेशन, एड्रेस, उसके साथ साथ हमारा व्हाट्सएप नंबर भी दिया हुआ है। अगर आप भी चाहते हो अपने एलईडी टीवी का पैनल को या display को replacement कराना तो आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हो। सारे जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलिए दोस्तों, सारे जो खोलने का प्रोसेस है आप देखिए और मजा लीजिए। दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि एलसीडी एलईडी टीवी के अंदर बहुत सारे बटन्स होते हैं। ठीक उसी तरीके से हमारे इस यूट्यूब चैनल के अंदर भी एक बटन्स होते हैं। इस वीडियो के नीचे आपको एक रेड बटन दिख रहा होगा, उसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है उसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिए। दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि जब कोई हम लोग टीवी को पहली बार खुलता हूँ उसके अंदर बहुत सारे डस्ट होता है। सबसे पहले यही हमारा काम यही होता है कि डस्ट को क्लीन करना। उसके बाद सारे जो कनेक्टर वगैरह है उस कनेक्टर को बहुत ही सावधानी के साथ खोल लेना है। उसके बाद दोस्तों क्या होता है कि हमको इस टीवी का पैनल को replacement करना है, इसीलिए इसका सारे जो जैक है यानी कि पैनल के ऊपर जो सपोर्ट के लिए एक पत्ती दिया रहता है उसको बहुत ही आसानी से बहुत ही मतलब आपको अच्छे से खोलना होगा, ताकि जब हम इसको दोबारा लगाएंगे उस समय ये अच्छे से लग जाए। कई बार ऐसा भी होता है कि इसको खोलने का तरीका बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है और बहुत ही ज़बरदस्ती करने के बाद हमारा जो सारे जैक है वो टूट जाती है या वो ख़राब हो जाती है, जिसके बाद जब दोबारा इसके अंदर लगाते हैं पैनल लगाने के बाद वो अच्छे से टाइट नहीं हो पाता है, जिसके कारण हमारा पैनल फिर से टूटने का चांसेस बहुत ही रहता है। देखिए दोस्तों, हमने इसका जो ऊपर का जो सपोर्टिंग के लिए वो दिया हुआ था केस के ऊपर, वो हमने खोल दिया और खोलने के बाद नीचे आप देख सकते हो जंग लग चुका है। ये जंग इसीलिए लगा है क्योंकि लिक्विड से इस टीवी का पैनल को क्लीन करने की कोशिश कर रहा था, इसलिए जंग लग चुका है। उसके बाद दोस्तों हमने इस पैनल का जो टीकॉन है उस टीकॉन को हमने डिस्कनेक्ट कर चुका हूँ। उसके बाद इस पैनल को हमने रख लिया हूँ। उसके बाद दोस्तों हमारे इसके टीवी के अंदर जो रिफ्लेक्टर लगा होते हैं इस रिफ्लेक्टर को अच्छे से क्लीन करने होते हैं। उसके बाद बाकी जो सारे काम है वो करने होते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे ये जो बॉडी है, क्योंकि ये लोहे का बॉडी है इसलिए इसके अंदर जंग लग चुका है। तो अब बारी आते हैं न्यू पैनल को हमारे टीवी के अंदर इंस्टॉलेशन करना। तो यहाँ पे हमारे पेटी के अंदर ये नया पैनल रखा हुआ है। एक पेटी हमके हमारे पास अवेलेबल है। तो हम इसके अंदर इस panel को सही सलामत फ्रेम के अंदर फिट करेंगे और फिट करने के बाद देखेंगे कि कहीं पे दिक्कत तो नहीं हो रहा है। लेकिन इस टाइप फ्रेम के अंदर बहुत सारे दिक्कत हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पे देखिए जो कॉफ आईसी है, ये कॉफ आईसी सही सलामत बैठ नहीं रहा है, तो हमें अब इस जगह को काट के फिट करना पड़ेगा हमारे कॉफ आईसी को। इसीलिए सबसे पहले तो मैं मार्किंग कर लिया हूँ कि कहाँ पे कौन से चीज़ और कौन सी जगह पर हमें काट करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए हमने मार्किंग कर लिया हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं इसे panel को सेफ जगह पे रखता हूँ। उसके बाद मैं उसको काट करता हूँ। काट करने से पहले आप यहाँ पे देख सकते हो कि कस्टमर ने जो बताया कि इसके अंदर लिक्विड आ गया था, वो लिक्विड अभी भी यहाँ पे मौजूद है। तो इसे लिक्विड को क्लीन करके मैं जो कटिंग का प्रोसेस है फ्रेम कटिंग का, वो हम कटिंग शुरू कर देंगे। यहाँ पे देखिए कितना लिक्विड इसके अंदर चला गया था, इसी के वजह से हमारा जो टीवी का panel है वो ख़राब हो चुका था। दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बोलना चाहूँगा कि अगर आपको पता नहीं है कि कौन सा लिक्विड कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है तो आप बिल्कुल उसको ट्राई मत कीजिए, चाहे आप किसी भी जगह पे इस्तेमाल क्यों ना करें। मैं टीवी की बात करना ही कर रहा हूँ, किसी जगह पे आप अगर उसके बारे में अच्छे से जानकारी नहीं है तो उसको अप्लाई ना करें। थोड़ा सा भी इधर उधर हो जाएंगे तो आपका चीज़ जो है ख़राब हो सकती है। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा यहाँ पे लिक्विड गया और panel पूरा का पूरा ख़राब हो गया है। चलिए अब कटिंग का जो प्रोसेस है हम शुरू करते हैं।
हम्म।
देखिए दोस्तों, हमने इस जगह को बहुत ही अच्छे से क्लीन कर दिया हूँ, उसके साथ ही साथ जो स्मूथ कर दिया हूँ ताकि कॉप आईसी के साथ कोई गड़बड़ी ना हो जाए इन फ्यूचर में। उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे कि इस फ्रेम के अंदर जो जंग लगा हुआ था उस जंग को हम रिमूव करेंगे इस मशीन के ज़रिए। यहाँ पे देखिए जितने भी जंग लगे हुए थे सारे के सारे हमने क्लीन करके स्मूथ कर दिया हूँ ताकि इस टीवी के अंदर ज़्यादा मॉइस्चराइज वगैरह ना रहे। यहाँ पे देखिए हमने जितने जगह पे ये करा हुआ था सारे सारे मैंने क्लीन कर दिया हूँ। उसके बाद दोस्तों बारी आते है कि जो दूसरे साइड है उसे दूसरे साइड को काट करना। देखिए दोस्तों, मैंने इस फ्रेम का दोनों साइड को कट कर चुका हूँ, जहाँ पे हमारा कॉफ आईसी सेट करना है वहाँ पे, और उसके बाद मैंने इसके ऊपर टेप चिपका चिपका दिया हूँ ताकि हमारे कॉफ आईसी के साथ कोई दिक्कत ना आए। तो चलिए दोस्तों, अब फाइनली हमारा जो न्यू panel है जो कि एलजी का है, इसको हम अपने टीवी फ्रेम के अंदर सेट करता हूँ और हम देखता हूँ कि इस panel के अंदर हमें कोई ग्राफिक्स वगैरह बन रहा है कि नहीं। दोस्तों जब आप कोई भी टीवी के अंदर नया panel को इंस्टॉल करोगे, सबसे पहले panel का जो कॉर्नर साइड होगा उस कॉर्नर पे आपको विशेष ध्यान में रखना होगा, क्योंकि अगर कॉर्नर में थोड़ा सा भी ऊपर रह जाए तो आपका panel टूटने का चांसेस रहता है। अब देखिए दोस्तों, हमने दो जगह पर कट किया हूँ और उन दोनों जगह पे हमारा जो कॉफ आईसी है बहुत ही बढ़िया से वो फ्लेक्सिबल तरीके से ये काम कर रहा है। अगर हम इस दोनों जगह को ना कट करते तो हमारा ये जो कॉफ आईसी है इसका जो फ्रेम है इस फ्रेम के आपस में आने के बाद वो टूटने का चांसेस रह जाता है या जो क्रैक होने का चांसेस रह जाता है। इसलिए हमने सबसे पहले देखा कि कहाँ कहाँ पे हमारा दिक्कत आ सकती है, उसके बाद ही हमने उन दोनों जगह पे बहुत अच्छे से बारीकी से कट करा हूँ और काट करने के बाद दोनों जगह बहुत ही अच्छे से स्मूथ कर चुका हूँ। उसके बाद हमने इस सारे कॉर्नर को अच्छे से चेक कर लिया हूँ, कोई कॉर्नर ऊपर उठा हुआ तो नहीं है। उसके बाद इसके ऊपर से हमने जो फ्रेम को उतरा था यानी कि निकाला था उस फ्रेम को सेम टू सेम उसी जगह पे लगा देता हूँ। दोस्तों फ्रेम को लगाने के बाद हम इसके अंदर पिक्चर को चेक करेंगे, उसके बाद ही हम इसको परमानेंटली फिक्स करेंगे, नहीं तो हमें फिर से खोलना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए जो जहाँ से हमने जो भी कनेक्टर को ओपन करा था वहाँ पे लगा दिया हूँ और उसके बाद इस टीवी को मैंने पलट दिया हूँ और पलटने के बाद इसके साथ जो हमारा टिकॉन बोर्ड आते हैं उस टिकॉन बोर्ड को लगा के एक बार ग्राफिक्स हम चेक कर लेंगे। यहाँ पे देखिए दोस्तों, panel का जो सोर्स पीसीबी है उस सोर्स पीसीबी को हम यहाँ पे इस तरीके से बिठा देंगे। तो बिठाने से पहले मैं एक बार इसका ग्राफिक्स वगैरह चेक करना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए ये जो हमारा टिकॉन बोर्ड है, इस टिकॉन बोर्ड को हम यहाँ पर इस तरीके से चिपकाएंगे। हमने जो जगह है उस जगह को सबसे पहले ढूंढना होगा, तभी आप इस panel को सक्सेसफुली इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, इस सोर्स पीसीबी के साथ ये जो हमारा टिकॉन है, इस टिकॉन को लगाने के लिए सबसे पहले ये जो हमारा फ्लेक्स पत्ता है जो कि हमारा इस टिकॉन के साथ साथ panel के साथ कनेक्शन होगा, यानी कि टिकॉन और panel के साथ ये फ्लेक्स पीसीबी हमारा कनेक्ट होगा। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे लगा दिया हूँ उसको और इस साइड हमने लगा दिया इस टिकॉन के साथ। और उसके बाद दूसरे साइड जो हमारा मदरबोर्ड से टिकॉन में कनेक्ट होगा वो जो पहले से लगा हुआ था वही कनेक्टर हमको यहाँ पे लगा देना है। दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान में रखना होगा कि इसका पॉजिटिव पावर सप्लाई, अगर आपका मदरबोर्ड का पॉजिटिव पावर सप्लाई सही नहीं है तो आपका panel एक सेकंड के अंदर ख़राब हो सकता है, इसीलिए उसको चेक करने के बाद ही आप इसको पावर सप्लाई दे। यहाँ पे देखिए हमने इसको कनेक्ट कर दिया हूँ और यहाँ पे देखिए हमारा एम आई का लोगो आ चुका है और ये जो हमारा एंड्रॉयड का बूटिंग लोगो है ये भी आ चुका है, यानी कि हमारा panel है जो है सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। और उसके बाद हमने क्या करा, यहाँ पे हमारा जो टिकॉन बोर्ड है इस टिकॉन बोर्ड को यहाँ पे परमानेंटली फिक्स करने के लिए बहुत ही बारीकी से डबल साइड टेप के साथ साथ हमारा ये जो बहुत ही अच्छा वाला जो हाई क्वालिटी का टेप है उसको भी हमने चिपका दिया हूँ ताकि ये छूट ना जाए। और उसके बाद इसका जो बैक साइड है हमने लगा दिया हूँ। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसका जो पिक्चर उल्टा आ रहा है, ऊपर साइड नीचे आ रहा है, नीचे साइड ऊपर जा रहा है, उसको हम फिक्स करेंगे। और फिक्स करने के बाद हम जो है इसको लगभग एक दो घंटा टेस्टिंग करेंगे हमारे इस शॉप पर ही और पिक्चर क्वालिटी वगैरह चेक करेंगे। उसके बाद ही इस टीवी को हम कस्टमर के पास डिलीवर करेंगे। यहाँ पे देखिए इसके अंदर जो panel लगाया हूँ दोस्तों, ये बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी का panel है। इसके अंदर जो ग्राफिक्स और पिक्चर क्वालिटी है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो।
আচ্ছা যাও পুরো স্ক্রিনটা করো।
तो देख लिया आपने इस panel का कमाल कितना ज़बरदस्त और ब्राइट ब्राइट के साथ साथ इसका जो शार्पनेस है कितना ज़्यादा आपको अच्छा देखने को मिल रहा है। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है तो नीचे हमें कमेंट करके बता सकते हो, मैं उसके ऊपर बहुत ही जल्द वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा और रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों हाँ, अगर आपका भी टीवी का panel ख़राब हो चुका है तो आप हमारे Service Center में आके आपका टीवी रिपेयर करा सकते हो या panel replacement करा सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा सारे जानकारी दिया हुआ है, एक बार जाके चेक कर लीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए विश you all the best.